depress onD 엥 rot गlorishad पूरा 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 का पूरा बिचे सब्म इसका पूरा पूरा हम आप की कॉल्ड to तो हम आपको इन सभी questions का हल भी कराने वाले जितने questions दिखाए जा रहे हैं वे सभी questions का आप सभी को हम हल कराने वाले हैं तो आप सभी को करना क्या है यदि वीडियो पसंद आए तो फ्लीज वीडियो को लाइक कर लिजेगा और यदि आप हमाई प्राप से मिल जाएगा वह भी वित हैंसर के साथ तो जैसा कि आप जानते हैं कि कच्छा ग्यार्मी के सेट एका हिंदी का सेट एक कोश्चन पेपर हमारे पास आज चुका है जिसका हम पूरा सेल्यूसन करके आप सबी को दिखाने वाले हैं इससे क्या आप जानते हैं कोश्चन पेपर 80 नंबर का होने वाला है समय तीन घंटे का निर्देश दिये गए हैं जो कि हमारे कुछ काम का है नहीं ठीक है तो चली चलते हैं कोश्चन की और पहला कोश्चन क्या है पहला कोश्चन पूछा गया है सही बिकल्ब का चैन कीजिए पहला है अक्का महादेवी के नाम में अक्का ककड भासा सब्दे का सब्दे का क्या अर्थ है तो आपको बताना है कि बेहन इसका जुत्तर होगा बेहन इसका सही उत्तर होगा ठीक है अगला है चंद में अलप बिराम को क्या कहते हैं बताना है कि चंद में अलप बिराम को क्या कहते हैं तो आप इसका टिक करेंग उत्तर यती कि चंद में अलप बिराम को यती कहते हैं नेक्स्ट है पत्थेल पंचली फिल्म की सूटिंग का काम कितने साल चला तो आप लगाना है तिक इसका की धाई साल कितने की पत्थेल पंचली फिल्म की सूटिंग का समय लगभग देर साल तक स्वारी धाई साल तक ये फिल्म की सूटिंग चली अगला है रचना की अधार प करकुलर को हिंदी में क्या कहते हैं तो आपको बताना है कि सर्कुलर को हिंदी में परिपत्र क्या कहते हैं अगला एक तिस्थानों की पूर्थी की जिसे पहला पूछा गया है रीति काल का प्रमुख रस है तो आपको लगाना कि पेट में चूहा कूदना में बिन्दी मिन्दी सब्द सकती है तो आप लगाना कि पेट में चूहा कूदना में लख्षणा सब्द सकती है कौन सा लख्षणा सब्द सकती है ठीक है इसके बाद है मिया नसुरुद्दीन बिन्दी मिन्दी के मसीह थे किसके मसीह थे तो आपको लगाना ह है कि जो मिया नैसुरुद्दीन थे वो नना बाईयों के मसीह थे ठीक है अगला है संस्क्रित भासा में हिंदी के बिना परिबर्तन में किये सब्दें इन मिंदी कहलाते तो आपको लागाने इसका तस्सम तस्सम इसका सहित्तर हो जाएगा ठीक है छात्रों अगला है कोई को खुदाई का काम क्या बोला कि कोई की खुदाई का काम बिंदी बिंदी कहलाता है तो आपको लगाना है इसका चिंजा क्या चिंजा इसका सहित्तर हो जाएगा चिंजा कि कोई की खुदाई का काम को क्या कहते हैं चिंजा कहते हैं अगला है हिंदी का पहला अभलता पत्र ह सख्क्रण पत्र्ण। होना है आचकर के निदे हैं at जान को लुक्र्ण गातर Thank you आप सथ्ट छंद्यूं लिए टीसरा ईंपाता फा्ट्र में लेखत में आपनाे त्ली णुक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर तो सदे क्या कि गुम्स पत्र नपचैरिक पत्र की सेडी में आते हैं तो आपके लगाना सरकारी पत्र नबचैरिक पत्र की सेडी में नहीं आते है आपके इस प्रकार सकते लगाना है ठीक है छात्रों इसके बाद आता आपका सही जोड़ी ठीक है सही जोड़ी बहुत ही महत्तपूर्ण आपका है कि पहला है महादेवी प्रसाद महावीर प्रसाद दुवेदी ठीक है न कि महावीर प्रसाद दुवेदी किस युक से इस ठीक है अगला है तार सप्ताहक ठीक है एक ठीक है मननु भंडारी आपको लगाना कि मन्नु भंडारी का समद्ध मैं हार गई किसे राजस्तान की रजद बूंदो से है और इसके वाद और चार हुगए पांछ हो गया अच्छा है इसका एंसर हम आपको वीडियो क्लाश में बताने वाले हैं तो आपको वीडियो कौने तक देखना है ठीक है कोई जल्दवाजी नहीं करेंगे तब ही आप पेपर में अच्छे से अच्छा नंबर प्राप्त कर सकेंगे तो इसके बाद आता है आपका एक वाके में कितना है एक प्रशनों का एक वाके में उत्तर आपको देना है ठीक है तो चलिए चलते पहला है अक्कम देवी के अराद देव का नाम लिखिए तो आपको लिखना है सिव क्या होगा सिविस का राइट एंसर हो जाएगा शात्रों अगला है पंडित राज जगनाते के अंसर काभी की भरिभासा लिखिए तो आपको लिखना है रम्रियार्थम प्रतिपादा के सब्दे काजम इनका यह से उत्तर हो जाएगा अगला है किसान समानता भरत माता का अर्थे लेते हैं लेते थे तो क्या भूमी ठीकर जमीन को वह भारत माता मानते थे ठीक है अगला है भारत मित्र के संपादा का नाम लिखिए तो आप लगाएंगे पंडित हर मुकुंद सास्थे क्या पंडित हर मुकुंद सास्थे इसका अगला है हाथ के धन्नो धर को क्या कहते हैं सब्सक्राइब को लिगाना है कुमार गौंधर का वास्टिपी कि नाम क्या है कुमार गौंधर की जाने बा लक्त निखी और रिक्कत होती हैं अक्क धेरिक फंसे कॉंटक्ट कर सकतें कि हम आपको इसका इंशर भी बता देंगे और जहां तक आपको टेली ग्रामें और याझ हम तक तेईस तक ठीक है चात्रों तो प्रिश्न कमाच चह हैं निर्गूण depressed भक्ति धारा को दो विशेष्टा बताते हो हैं कभियों के नाम अथवा नई कभिता की दो विशेष्टा एवं दो कभियों के नाम लेएं अगला है कभी दुस्यंत कुमार उम्र भार्त के लिए पला सात्रों इस प्रकापा इसका आप क्वेश्चन पहले समझे लीजे ठीक है ना इसके लास्ट में हम आपको इसका उत्तर भी बता देंगे पहले आपको क्वेश्चन को समझना होगा तो अगला है रोला च्छन्य की परिभासा उधान सहीत लिखिए अथवा है हस रस की परिभासा उधान सहीत समझाए अगला है प्रिश्चन कर्माग नौ प्रवंद कावे एवं मुक्टब कावे की दो प्रमुक अंतर लिखिए अथवा बिंद बिधान योजन से क्यात आत्व सब्सक्राइब कोई दो अंतर लिखिए अथ्वा नाटक एवं एकांकी में कोई दो अंतर लिखिए उके छात्रों अगला है संबेदन सील मामलों में बड़े अपसवरों की राय लेना कहां तक ठीक है लिखिए आपको लिखना है इसके बाद आता है आपका भारत की चर्चा नहरुजी कब और किसे करते थे अगला आपका प्रश्ण करवांग 12 है सक्द यूग में किसे कहते हैं यह कितने प्रकार के होते हैं नाम लिखिए अगला है विग्यापन लेखन से क्या अभी प्रियेह का ध्यान रखना आवश्चक होता है चाहिए ठीक है ना अगला है राजिस्थान एवं स्वारी राज भासा एवं राष्ट भासा में दो कोई अंतर लिखे अथवा तक्निकी सब्द से क्या तादपर है आपको लिखना है ठीक है चात्रों इसके बाद आता है आपका संगीत में लए कितने प्राकार के होते हैं अथवा अनपर मिस्थान नेकी बिसएपा लेखन कार्य किया और कितनी पुस्टर के लिखिए आपको लिखना है अथवा है प्रिश्चक मांग 15 कहता है आपका समाचार पत्र के तत्तों के नाम लिखिए अथवा है सब्द लेखन की दो विखिश्चा लिखिए ठीक है इसके बाद आता है आपका प्रिश्चक मांग 16 और 17 जो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो अक्सर प्रिश्चन पर पूछे जाते तीन तीन नंबर के आते हैं इनमें हमने तिलोच्छन या मीरा भाई दो कभी हैं जिनमें से ठीक है ना दोस्तों क्या किष्णा सोबत्ती और सेखर जोसी इनमें आपको किनी एक का दो रचना है भार्सा सहले और साहिते मिस्थान आपको लिखना है हो जाए कि इस तरह से अटमे में आपका भी लिखना है भाप अलबन करने आपको एक टॉपिक दे दिया गया है आप इस प्रकार आपको नीस में कर लेंगा आपको घद्याम्स शाक की लिखना दिए कह प्रशून को तरह को देना इस प्रकार आप उनका कर लिजेगा ठीक है पढ़ लिजेगा छात्रों सेम 11 प्रसंग औरम विसेह ब्याभ evi trap양 लिखना है अब आता यह दो कुश्ण बहुत ही ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टन जो अक्सर हर एक्जामों में पूछे जाते हैं चाहिए आप गयार्मी पढ़ो चाहिए आप बार्मी पढ़ोगे तो भी पूछे जाएंगे पहले नगार पाली का अधिक्ष को नीमी साथ टॉपिक दिया गया है इस पर आपको रूप रेखा सहित आपको एक निवंद लिखेना किसी एक टॉपिक पर तो इस तरह दोस्तों आप देशकते हो आपको मैंने क्वेश्चन को पूली तरीके समझा दिया है कि किसी विद्यार्थियों को इसका उत्तर प्राप्त नहीं हो आपको इसको दो नंबर के तीन नंबर के जितने पंश्चरा उन सभी का एंसर आपको वहां से प्राप्त हो जाएगा तो दोस्तों इस परकार से आपको आज की पेपर का मैंने आपको पूरा फुल-डो-फुल सहलिउजिसन करा दिया है आने वाले जितने भी एक्जाम होंगे उसके लिए आप हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि जितने भी एक्जाम आपकी होने वाले उन सबी का आपको एक्जाम का एंसर हम आप सबी को प्रवाइट करा सके और बहुत असानी से आपको आपके एक्जामगी तारी करा सके So thanks for watching my video